नमस्कार, बहुत स्वागत है jyotish disha satya ki raah में। मैं हूं आपके साथ आपका AstroFriend santosh santoshi. दिनांक 21 मार्च दिन कैसा बीतेगा, पूरे दिन का हाल, राशियों का हाल, छोटा सा प्रयोग, भाग्याक्षर, AstroQuiz के प्रश्न का सही उत्तर और भाग्यशाली विजेता से बातचीत, ये सारी जानकारी लेकर के उपस्थित हो चुके हैं। जानकारी ये भी ले लीजिए कि अभी आप हमसे GHAZIABAD मुलाकात कर सकते हैं। GHAZIABAD में मिलने के लिए आपके समक्ष नंबर जो चल रहा है उस पर आप कभी भी कॉल या व्हाट्सएप कर सकते हैं। आइए शुरुआत करते हैं आज के jyotish disha की।
नक्षत्र 27 मीडिया की अद्भुत प्रस्तुति jyotish disha satya ki raah।
सर्वप्रथम आज का पंचांग। चैत्र माह कृष्ण पक्ष तृतीया तिथि है, सुबह आठ बजकर बीस मिनट तक। इसके बाद चतुर्थी, चंद्रमा तुला राशि में है आज। नक्षत्र रहेगा स्वाति, योग रहेगा व्याघात। तदनुसार दिनांक 21 मार्च दिन सोमवार। राहु काल सुबह साढ़े सात से नौ, गुलिक काल दोपहर डेढ़ से तीन बजे तक। राहु काल में नए और शुभ काम के लिए शास्त्र मना करते हैं, परहेज है, लेकिन गुलिक काल में आप कर सकते हैं, कार्य आपके बनते चले जाएंगे। शुरुआत आइए करते हैं अब आज के भविष्य वाणी की। मेष राशि, पढ़ाई में आज कम मन लग रहा है। कुछ पुरानी समस्याएं आपको परेशान कर सकती हैं। अचानक से आपको दिक्कत हो सकती है। सोच समझ करके फैसला लीजिएगा। व्यापार आपका अच्छा चलेगा। बिजनेस में सब कुछ बहुत ठीक है। मुश्किलों का हल निकलेगा। प्राइवेट सेक्टर तनाव देगा, चिंताओं में डूब सकते हैं। सरकारी क्षेत्र बहुत अच्छा है। गवर्नमेंट सेक्टर में शुभता मिलेगी। दाम्पत्य जीवन अच्छा रहेगा। पत्नी के साथ अच्छा समय बीतेगा, सपोर्ट मिलेगा। लव लाइफ की स्थिति में सुधार होगा। आज किसी पुरानी और बड़ी समस्या का हल निकलेगा। उपाय क्या करना चाहिए आज? स्वास्थ्य के मामले में बैक की प्रॉब्लम और आंखों की समस्या हो सकती है। आज किसी जरूरतमंद को कच्चा चावल दान कर दीजिएगा। क्या नहीं करना है? बड़ों से उलझना नहीं है आज। शुभ रंग आपके लिए नीला, भाग्य प्रतिशत 50। वृषभ राशि, अद्भुत दिन है आज, पढ़ाई में खूब मन लग रहा है, शिक्षा की स्थिति सुधर रही है। व्यापारिक दृष्टिकोण से समय थोड़ा प्रतिकूल रहेगा, बिजनेस में प्रॉब्लम्स आ सकती हैं। प्राइवेट सेक्टर अच्छा है, अवसर का लाभ मिलेगा, चिंताओं से मुक्ति है। सरकारी क्षेत्र उलझन देगा, गवर्नमेंट सेक्टर में कुछ भी सकारात्मक नहीं है। दाम्पत्य जीवन अच्छा रहेगा, पत्नी के साथ अच्छा समय बीतेगा, सपोर्ट करेंगे। लव लाइफ की स्थिति में सुधार होगा। आज हो सकता है कि नए रिश्ते की तरफ भी कदम बढ़ जाए। स्वास्थ्य के मामले में आज बैक की प्रॉब्लम, आंखों की समस्या, सांस लेने में दिक्कत, जुकाम, खांसी की शिकायत हो सकती है। वृषभ राशि वाले आज क्या उपाय करें? आज किसी जरूरतमंद को कुछ खाने की वस्तु देना शुभ होगा। और क्या नहीं करना है, जल्दीबाजी में फैसला नहीं लेना है। काला रंग शुभ है, सड़सठ प्रतिशत का भाग्य है। 21 मार्च मिथुन राशि, अनोखा दिन है, पढ़ाई बहुत अच्छी करेंगे, शिक्षा में उन्नति है। व्यापार कष्ट देगा, बिजनेस में काम रुक सकता है, रिस्क लेना भारी पड़ेगा। प्राइवेट सेक्टर अच्छा रहेगा। आज नई नौकरी की संभावना है, कोई पुराना साथी आपका आज मदद करेगा। सरकारी क्षेत्र में प्रमोशन है, गवर्नमेंट सेक्टर आपके लिए बहुत अनुकूल रहेगा। दाम्पत्य जीवन की स्थिति ठीक नहीं है, पति पत्नी के बीच कुछ परिस्थितियां नुकसान दे रही हैं। लव लाइफ बहुत अनुकूल रहेगा, लव लाइफ में स्थिति सुधर सकती है। स्वास्थ्य के मामले में पेट और लीवर की प्रॉब्लम आज दिक्कत करेगी। मिथुन राशि वालों के लिए प्रयोग क्या करना चाहिए? आज गुलाब जल अपने हथेली पर लेकर अपने ऊपर छिड़काव कर लीजिएगा। क्या नहीं करना है, बड़बोलापन नहीं दिखाना है। शुभ रंग हरा, भाग्य प्रतिशत 61। कर्क राशि, समय अनुकूल रहेगा, पढ़ाई बहुत अच्छी करेंगे आप, शिक्षा में सुधार होगा। व्यापार आपके लिए अच्छा चलेगा, बिजनेस की स्थिति में सब कुछ सकारात्मक है। प्राइवेट सेक्टर आपके लिए आज कुछ बड़ा करने जा रहा है, हो सकता है प्रमोशन हो जाए। सरकारी क्षेत्र की स्थिति में सुधार नहीं होगा, गवर्नमेंट सेक्टर आपके लिए परेशानी का कारण बनेगा। दाम्पत्य जीवन अच्छा है, पत्नी के साथ बहुत अच्छा समय बीतेगा, सपोर्ट भी मिलेगा। लव लाइफ की स्थिति आज सुधर रही है, यहाँ परिस्थितियां आपके पक्ष में है। स्वास्थ्य के मामले में किडनी की समस्या और आंखों की समस्या हो सकती है। क्या उपाय करना चाहिए कर्क वालों को आज? आज शिवलिंग पर तीन बूंद शहद चढ़ाइएगा। क्या नहीं करना है, आज उधार नहीं देना है। शुभ रंग गुलाबी, भाग्य प्रतिशत उनचास। सिंह राशि, 21 मार्च, पढ़ाई में आज मन भी लगेगा, शिक्षा की स्थिति सुधर रही है। व्यापार आपके लिए कष्ट देगा, बिजनेस में रिस्क लेना भारी पड़ेगा। प्राइवेट सेक्टर अनुकूल रहेगा, चिंताओं से मुक्ति देगा। सरकारी क्षेत्र आपके लिए जबरदस्त है, गवर्नमेंट सेक्टर में सुधार होगा। दाम्पत्य जीवन अच्छा रहेगा, पत्नी के साथ बहुत अच्छा समय बीतेगा, सपोर्ट मिलेगा। लव लाइफ में आज कुछ मुश्किलें आ रही हैं, लव लाइफ की स्थिति ठीक नहीं है। स्वास्थ्य के मामले में पेट और बैक की प्रॉब्लम हो सकती है। उपाय क्या करना चाहिए सिंह राशि वालों को?
ओम गंगणपतये नमः। ग्यारह बार इस मंत्र का जाप करके फिर घर से प्रस्थान करिएगा। क्या नहीं करना है आज? अपने राज रिवील नहीं करने हैं। पीला रंग शुभ है, अड़सठ प्रतिशत का भाग्य है। कन्या राशि, मुश्किलों का हल निकलेगा, शिक्षा में सुधार हो रहा है, व्यापार कष्ट देगा, सोच समझकर फैसला लीजिए। प्राइवेट सेक्टर में प्रमोशन है, नौकरी में बने रहेंगे, नई नौकरी की संभावना है। सरकारी क्षेत्र में वाहन का सुख मिल रहा है। आज सरकारी आवास के लिए प्रयास सफल होगा। बॉस के साथ तालमेल आज अच्छा बैठेगा, कोई बड़ी जिम्मेदारी मिल सकती है। दाम्पत्य जीवन में परेशानियां आ रही हैं, पति पत्नी के बीच मुश्किलें आएंगी, अचानक कुछ दिक्कतें बढ़ सकती हैं। लव लाइफ की स्थिति सुधर रही है, लव लाइफ में किसी तरह की समस्या नहीं आएगी। स्वास्थ्य के मामले में बैक की प्रॉब्लम, आंखों की समस्या हो सकती है। क्या उपाय करना चाहिए आज? आज सफेद वस्त्र धारण करना शुभ होगा। क्या नहीं करना है? बड़बोलापन नहीं दिखाना है। शुभ रंग सफेद, भाग्य प्रतिशत साठ। तुला राशि, शिक्षा के प्रति हर प्रकार की शुभता है, पढ़ाई अच्छी चल रही है। व्यापार आपका बेहतरीन, बिजनेस में किसी तरह की रुकावट नहीं। प्राइवेट सेक्टर में उलझन है, प्राइवेट सेक्टर आपके लिए तनाव देगा। सरकारी क्षेत्र जबरदस्त शुभता दे रहा है, गवर्नमेंट सेक्टर में लाभ के अवसर बनेंगे। दाम्पत्य जीवन अच्छा है, पत्नी के साथ अच्छा समय बीतेगा, एक दूसरे को सपोर्ट करेंगे। लव लाइफ आपके लिए अनुकूल है, परेशानियों से बाहर निकल रहे हैं। स्वास्थ्य के मामले में पेट और बैक की प्रॉब्लम हो सकती है। क्या उपाय करना चाहिए आज तुला राशि वालों को? सरसों का तेल तीन बूंद अपने उल्टी हथेली पर रखकर कहीं पौधे के नीचे डाल दीजिएगा। क्या नहीं करना है आज? अपने राज बताने नहीं है। शुभ रंग बैंगनी, भाग्य प्रतिशत छाछठ। जी हाँ, वृश्चिक राशि, शिक्षा बहुत अच्छी है, पढ़ाई में आज मन भी लगेगा और आराम से पढ़ाई पूर्ण करेंगे। व्यापारिक दृष्टिकोण से समय ठीक नहीं है, बिजनेस में परिस्थितियां फंस सकती हैं। प्राइवेट सेक्टर आप पर आज अनुकूल है, मेहरबान है, कुछ बड़ा करने के लिए प्रयास सफल होगा। सरकारी क्षेत्र में वाहन का सुख मिलेगा और बॉस भी प्रसन्न रहेंगे। आज बड़ी जिम्मेदारी से नवाजे जाएंगे। दाम्पत्य जीवन में पत्नी के विचार कम मैच करेंगे। परसों वाली बात आज सामने आ सकती है। आज कुछ बाहरी हस्तक्षेप भी दिखाई देता है। लव लाइफ की स्थिति में आज सुधार होगा, शादी की चर्चा कर सकते हैं। परिस्थितियों को अपने अनुकूल करने के लिए प्रयास सफल होंगे। स्वास्थ्य के मामले में बैक की प्रॉब्लम, आंखों की समस्या और लीवर की प्रॉब्लम हो सकती है।
क्या उपाय करना चाहिए वृश्चिक वालों को? किसी जरूरतमंद को कुछ खाने की वस्तु देना शुभ होगा। क्या नहीं करना है? आज काला रंग नहीं पहनना है। शुभ रंग ग्रे, भाग्य प्रतिशत बावन। धनुराशि, अद्भुत अवसर है, पढ़ाई पूरी हो जाएगी, शिक्षा में लाभ होगा, मित्र मदद करेंगे, व्यापार अच्छा चलेगा, रुके काम बन जाएंगे, परेशानियों से बाहर निकलेंगे। प्राइवेट सेक्टर तनाव देगा, आज यहाँ पर उलझन बढ़ सकती है। सरकारी क्षेत्र आपके लिए बहुत अनुकूल है, परिस्थितियां आपके पक्ष में है, चिंताओं से मुक्ति देगा। दाम्पत्य जीवन अच्छा है, पत्नी के विचार मैच कर रहे हैं, सपोर्ट मिलेगा। लव लाइफ में कुछ अनोखा होने जा रहा है, आज शादी की चर्चा कर सकते हैं। स्वास्थ्य के मामले में किडनी की समस्या और लीवर की प्रॉब्लम हो सकती है। क्या उपाय करना चाहिए अगर आपकी राशि धनु है? आज धनु राशि वालों को सीधी हथेली पर गुलाब जल लेकर अपने ऊपर छिड़काव करना है। क्या नहीं करना है? उधार देने से बचना होगा। शुभ रंग बादामी, भाग्य प्रतिशत साठ। मकर राशि, दिनांक 21 मार्च, दिन सोमवार। पढ़ने में आज कम मन लगेगा। कुछ पारिवारिक विसंगतियां, कुछ पारिवारिक मैटर्स उलझा देंगे आपको। किताबों से दूरी बनेगी। व्यापारिक दृष्टिकोण से समय ठीक रहेगा, मानसिक शांति रहेगी। आज बड़े ऑर्डर मिल सकते हैं। प्राइवेट सेक्टर में उलझन रहेगी। आज स्थितियां आपके हाथ से बाहर जा रही हैं। सरकारी क्षेत्र सम, समान रूप से आपको तनाव से मुक्त करेगा। सरकारी क्षेत्र में हर हाल में सकारात्मकता रहेगी। गवर्नमेंट सेक्टर आप पर आज सकारात्मक मेहरबानी कर रहा है। दाम्पत्य जीवन बहुत अच्छा है, पत्नी के साथ अच्छा समय बीतेगा, सपोर्ट मिलेगा, लेकिन लव लाइफ में आज उलझन है, अलगाव है, लव लाइफ की स्थिति सुधर नहीं रही है। स्वास्थ्य के मामले में बैक की प्रॉब्लम और आंखों की समस्या हो सकती है। मकर राशि, क्या उपाय करें? प्रयोग के तौर पर सरसों का तेल तीन बूंद रख करके अपने हाथ में दाहिने कहीं पौधे के नीचे डाल दीजिएगा। क्या नहीं करना है? दूसरों से उम्मीद नहीं करनी है। शुभ रंग पीला, भाग्य प्रतिशत पचपन। कुंभ राशि, बहुत अच्छा समय है, पढ़ाई खूब करेंगे, किसी तरह की दिक्कत नहीं आएगी। व्यापार अच्छा चलेगा, रुके काम बन जाएंगे। प्राइवेट सेक्टर के लिए प्रमोशन है। सरकारी क्षेत्र में आज काम का वर्कलोड बढ़ेगा। दाम्पत्य जीवन अच्छा है, पत्नी आपके साथ अच्छे सौहार्द के साथ रहेंगी, लेकिन लव लाइफ की स्थिति में सुधार नहीं हो रहा है। विवाद आज भी बना रहेगा और अलगाव की उम्मीद बनी हुई है। स्वास्थ्य के मामले में आंख और माइग्रेन की समस्या हो सकती है। क्या उपाय करना चाहिए? आज कुंभ राशि वालों को लाल धागा अपने पास रखना है शाम तक। दिन ढलने के बाद किसी पौधे के नीचे डाल दीजिएगा। क्या नहीं करना है? आज किसी को अपना वाहन नहीं देना है। शुभ रंग लाल, भाग्य प्रतिशत पचास। अंतिम राशि मीन।
पढ़ाई के लिए अनु अनुकूल अवसर है, शिक्षा पूर्णता की तरफ है, पढ़ाई किसी तरह की दिक्कत में नहीं है। व्यापार अच्छा है, बिजनेस में रुके काम बन रहे हैं, प्रमोशन होगा आज, व्यापार आपका फैलेगा। प्राइवेट सेक्टर कुछ तनाव दे रहा है, यहाँ स्थितियाँ आपके पक्ष में नहीं है, चिंताएं बढ़ सकती हैं। सरकारी क्षेत्र अच्छा है, गवर्नमेंट सेक्टर में सकारात्मकता है। दाम्पत्य जीवन अच्छा रहेगा, पत्नी के साथ बहुत अनुकूल व्यवहार रहेगा, एक दूसरे को सपोर्ट करेंगे, लेकिन लव लाइफ में आज अलगाव की उम्मीद है। शाम तक किसी बाहरी तत्व के हस्तक्षेप को आप इग्नोर करिएगा। दाम्पत्य जीवन, लव लाइफ और स्वास्थ्य। स्वास्थ्य में माइग्रेन, बैक की प्रॉब्लम, आंखों की समस्या बनी रहेगी। क्या उपाय करना चाहिए अगर आपकी राशि मीन है? प्रयोग के तौर पर आज किसी जरूरतमंद को कुछ तेल से तली हुई चीज दे दीजिएगा। क्या नहीं करना है आज? खुद को कम नहीं आंकना है। शुभ रंग नीला, भाग्य प्रतिशत 56, छप्पन। राशियों का हाल जान लिया है, अब फिर आगे बढ़ेंगे और जानेंगे आज का भाग्याक्षर, उसके बाद AstroQuiz. बने रहिए हमारे साथ। जानकारी ले लीजिए कि अभी फिलहाल आप हमसे GHAZIABAD में मुलाकात कर सकते हैं लगातार nine nine one zero two nine one eight five zero पर व्हाट्सएप करके। आइए जानते हैं आज का भाग्याक्षर। मेष अ अक्षर, वृषभ ख, मिथुन च अक्षर, कर्क भ, सिंह ट अक्षर, कन्या स, तुला व अक्षर, वृश्चिक फ, धनु झ अक्षर, मकर च, कुंभ त अक्षर, मीन र। नोट करिए, सादे चौकोर कागज पर लिख लीजिए और अपने पास रख लीजिएगा। चलिए आगे बढ़ते हैं और अब जानते हैं आज का AstroQuiz. कुंडली में किस ग्रह को मां की संज्ञा अर्थात नाम प्राप्त है? ए चंद्र, बी शुक्र, सी गुरु, डी बुध। सही उत्तर दिए गए नंबर पर अभी तुरंत व्हाट्सएप कर दीजिएगा। आज की सक्सेस की जानते हैं। उल्टी हथेली पर थोड़ा सा सरसों का तेल लगा लीजिए, यहाँ पर हल्का सा एक फिंगर में लेके ऐसे ऐसे, बस निकलिए घर से। जिसका आज 21 मार्च को हैप्पी बर्थडे है, आइए जानते हैं उसके लिए क्या उपाय रहेगा। जो 21 मार्च को पैदा हुए हैं, पहले तो शुभकामनाएं आपको, हैप्पी बर्थडे। तीन पढ़ने वाले बच्चों को कुछ खाने की वस्तु दान करिए, और जिसकी आज मैरिज एनिवर्सरी है, लाल रंग की वस्तु किसी जरूरतमंद को दान करना है। काम पूरा। बारी आ गई कि कल हमने क्या प्रश्न किया था आपसे।
AstroQuiz का और उसके भाग्यशाली विजेता कौन है, आइए जानते हैं। कल हमने प्रश्न किया था कि रक्त का कारक ग्रह कौन सा है। आपके विकल्प थे ए शनि, बी बुध, सी सूर्य, डी मंगल। और सही उत्तर है डी मंगल। मोर देन 95% लोगों ने सही उत्तर दिया है और आप सबको हमारी तरफ से शुभकामनाएं। अब फोन लगाएं उनसे, बात करते हैं, देखते हैं आज का भाग्यशाली विजेता कौन है।
हेलो।
जी मनोज कौशिक जी,
हाँ जी।
श्री राधे संतोष संतोषी बात कर रहा हूँ।
हाँ साहब बोलिए आचार्य जी।
भाग्यशाली विजेता बन गए आज आप।
अरे बहुत ही अच्छी बात है ये तो। एक सेकंड।
कहाँ जी, कहाँ से बात कर रहे हैं मनोज कौशिक जी आप?
मैं हाथरस से बात कर रहा हूँ सर।
चलिए, आज आप भाग्यशाली बन गए और
अच्छा जी।
बिल्कुल सही उत्तर दिया आपने। रक्त का कारक मंगल होता है
जी हाँ।
और इस वजह से आज आप भाग्यशाली बने हैं। तो क्या करते हैं मनोज जी, कुछ बताएं अपने बारे में। आप कब से देख रहे हैं jyotish disha?
जी, जी मैं स्टाम्प विक्रेता हूँ कलेक्ट्रेट हाथरस में।
अच्छा, स्टाम्प विक्रेता हैं आप।
हाँ।
अच्छा, कब से देख रहे हैं jyotish disha?
आपका मैं देख रहा हूँ सन सत्रह से।
अच्छा अच्छा अच्छा, काफ़ी लंबा समय, पाँच वर्ष बिताया आपने हमारे साथ।
हाँ, मैं भगवान के पास बैठा बैठा सुबह देखता रहता हूँ।
क्या बात है, क्या बात है,
बस आधा घंटे देता हूँ वो भगवान से पहले,
क्या बात है,
उसके बाद अपने आश्रम में लग जाता हूँ राधा बिहारी।
बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया। तो अभी हाथरस से ही बात कर रहे हैं आप?
हाँ, मैं हाथरस से ही बात कर रहा हूँ।
चलिए मनोज जी, बताएं किसके विषय में जानना है आपको?
मैं एक मेरा बेटा है,
नाम बताइए।
नाम है उसका नारायण कौशिक।
जी, डेट ऑफ बर्थ,
छह मई उन्नीस सौ छियानवे,
टाइम बताइए।
शाम पाँच बजे,
हाथरस।
हाथरस।
क्या जानना चाहते हैं नारायण के लिए?
इसका इसका भविष्य है क्या है, यानी ये नौकरी करेगा, कैसी करेगा या कोई और कुछ करेगा?
जी देखिए, इसका कन्या लग्न है और धनु राशि है।
हाँ
इसकी कुंडली में बिल्कुल सरकारी नौकरी के चांसेस हैं और उसी दिशा में प्रयास करवाइए, मेरी गारंटी है।
जी। अच्छा जी।
बैंकिंग क्षेत्र या टीचिंग क्षेत्र या रेलवे, तीन क्षेत्र में आप प्रयास करवाइए। मिठाई आज बांट दीजिए, नौकरी लग गई इसकी।
अच्छा जी, तो ये रेलवे लायक ही हो सकता है क्योंकि इसका मैकेनिकल का डिप्लोमा है इंटर करके।
बहुत अच्छा, मैंने तीन क्षेत्र बताया। शनि से रेलवे निकल रहा है, बृहस्पति चंद्रमा से टीचिंग निकल रहा है, शनि की बुध पे पूर्ण तृतीय दृष्टि है कर्मेश पर, तो उससे बैंकिंग निकल रहा है।
अच्छा जी।
तो तीन क्षेत्र हमने दे दिया है जिसमें इसकी और रेलवे।
बैंकिंग, टीचिंग, रेलवे। इधर उसकी शादी
शादी अपनी इच्छा से करेगा ये?
अच्छा, बाई कोर्ट या वैसे?
नहीं, बाई कोर्ट ही करेगा और अपने से कम से कम तीन से चार वर्ष बड़ी कन्या से करेगा।
जी
जी ठीक है कौशिक जी।
सर जी, मैं तो आज इस- इसलिए प्रसन्न हूँ कि मैं काफी दिनों से सोच रहा था, अपने मैं भगवान से भी कहा एक, एक दो बार,
हाँ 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 हाँ।
और मैं बात क्यों नहीं हो रही है।
<laughs> चलिए हो गई आज, भगवान जी ने सुन ली।
तो बिल्कुल मैं आपसे मिलने और आऊंगा एक बच्चे के बारे में।
जी बिल्कुल, स्वागत करेंगे हम आपका।
हाँ सर नमस्कार सर।
ठीक है कौशिक जी, श्री राधे, श्री राधे,
रा- राधे राधे कृष्ण राधे।
राधे कृष्ण।
जी सर।
तो आप भी इसी तरह हमसे जानकारी अपने कुंडली के विषय में ले सकते हैं अगर आपने सही उत्तर दिया और आप भाग्यशाली बनते हैं। आज के लिए इतना ही। अपना बहुत ख्याल रखिए, खुश रहें, प्रसन्न रहें, हंसते खिलखिलाते रहें। नमस्कार, हैव ए नाइस डे।